गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों। चलिए अभी हमने रिवैल्यूएशन खत्म किया था। अब रिवैल्यूएशन के बाद हम पार्टनर्स कैपिटल की बात करेंगे, ठीक है। पार्टनर्स कैपिटल पहले हम समझेंगे पार्टनर्स कैपिटल क्या होता है, उसके बाद हम आगे डिस्कशन में डिटेल डिस्कशन करेंगे। और एक बार समझ में आ गया तो मतलब परमानेंट ही समझ में आ गया, ऐसा नहीं कि पहले हम थोड़ा थोड़ा करेंगे, हम डिटेल में समझेंगे, उसकी चिंता मत करना। सबसे पहले बताओ कैपिटल क्या होता है। कैपिटल बताइए, कैपिटल क्या होता है? तो आंसर इज कैपिटल जो होता है वो ऑनर का फंड होता है, जिसे दिखाते कहाँ है? लाइबिलिटी में, ठीक है ना। इससे तो एग्री करते हो कि सर कैपिटल लाइबिलिटी साइड में आता है। अभी तक तो इतने क्वेश्चन किए हैं। लाइबिलिटी का साइड क्या होता है? इलेवेंथ क्लास में सिखाया था ना। लाइबिलिटी का साइड अगर मेरे से पूछा जाए तो किस साइड में होता है ये? तो ये होता है हमारा क्रेडिट। लाइबिलिटी का बैलेंस जो होता है क्रेडिट होता है, ठीक है। अब मुझे बताना है क्रेडिट वाले आइटम में अगर मुझे प्लस करना हो तो मुझे क्या करना पड़ेगा? क्रेडिट। और अगर माइनस करना हो तो क्या करना पड़ेगा हमें? डेबिट। यानी कैपिटल जो है हमारा एक तरीके का लाइबिलिटी है, और इस लाइबिलिटी पे जो रूल ऑफ डेबिट क्रेडिट का कॉन्सेप्ट अगर अप्लाई करते हैं हम, तो कैपिटल को अगर हमें बढ़ाना है, क्योंकि ये लाइबिलिटी और साइड इसका क्रेडिट है, तो क्रेडिट वाले आइटम को अगर हमें प्लस करना है तो क्रेडिट ही करना चाहिए, और माइनस करना है तो डेबिट करना चाहिए, ठीक है। अब मैं सिंपली आपसे बताना चाहता हूं, एक लेजर बनाता हूं। चलो मैं कैपिटल अकाउंट, आप जवाब देना मुझे, आपको सब पता है। यहां डेबिट आएगा है ना, और इस साइड क्या आएगा? क्रेडिट। मान लेते हैं ए का अकाउंट है, ए का कैपिटल, पार्टनर्स कैपिटल मतलब पार्टनर्स का कैपिटल। तो इस साइड से क्या होगा? डेबिट साइड से बताओ क्या होगा? कैपिटल जो है वो डेबिट साइड से क्या होगा? देखिए डेबिट साइड से सर माइनस होगा और क्रेडिट साइड से प्लस होगा। मान लेते हैं पार्टनर्स का कैपिटल शुरू पे है, स्टार्टिंग वाले को बैलेंस बीडी बोलते हैं। तो हमेशा याद रखना लाइबिलिटी का जो बैलेंस बीडी स्टार्ट होता है वो कहां से होता है? By balance BD. आपने सिंगल एंट्री सिस्टम में भी करा होगा, क्रेडिटर क्रेडिटर का बैलेंस बाय बैलेंस बीडी लिखते थे, है ना, याद होगा। नहीं याद तो कोई बात नहीं, अब बता देता हूं। एसेट्स जितने भी होते हैं उस एसेट्स का बैलेंस बीडी डेबिट से स्टार्ट होता है, और जितने भी लाइबिलिटी है उसका बैलेंस बीडी क्रेडिट में स्टार्ट होता है। तो मान लेते हैं कि पार्टनर के पास कोई शुरुआती में कैपिटल था, तो balance BD, balance BD forty thousand rupees, ठीक है, लिख दिया एक एग्जांपल। अब मुझे बताना <coughs> पार्टनर्स का कैपिटल कब कब बढ़ेगा, कब कब बढ़ेगा पार्टनर्स का कैपिटल? जब मैं इसे इंटरेस्ट ऑन कैपिटल दूंगा तो इसके कैपिटल पे क्या फर्क पड़ेगा बताओ। आप पार्टनर हो और आप बिजनेस से इंटरेस्ट ऑन कैपिटल लोगे तो आपके कैपिटल पे फर्क क्या पड़ेगा, आपका कैपिटल बढ़ेगा। आप बिजनेस से सैलरी लोगे तो आपके कैपिटल पे क्या फर्क पड़ेगा, आपका कैपिटल बढ़ेगा। आप बिजनेस से कोई आप जनरल रिजर्व का पार्ट लोगे तो आपका कैपिटल बढ़ेगा। आप बिजनेस से गुडविल का पैसा लोगे आपका कैपिटल क्या होगा, बढ़ेगा। तो अगर मैं बढ़ने की बात करूं तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल किसको मिलेगा, पार्टनर को, तो इधर आएगा इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, इस साइड आ गया। <coughs> मैंने बोला पार्टनर ने ड्राइंग करा है, तो आप मुझे जवाब दो ड्राइंग क्या होगा, ड्राइंग से कैपिटल बढ़ेगा या घटेगा? सोचो, थिंक करो। कुछ बच्चों ने जवाब दिया सर ड्राइंग से कैपिटल घटेगा, बिल्कुल सही जवाब है, टू ड्राइंग। तो सर इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग, तो सर इसी में आएगा दोनों, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग भी यही आएगा। तो बड़ा ही सिंपल सा जवाब है, हम कैपिटल समझ रहे हैं तो कैपिटल हमारा लाइबिलिटी है और कैपिटल हमारा बढ़ भी सकता है और घट भी सकता है। अगर बढ़ाना हो तो क्रेडिट करना पड़ेगा और घटाना हो तो डेबिट करना पड़ेगा। बड़ा ही सिंपल सा, अ, हमारा, अ, क्वेश्चन भी है और आंसर भी है, इसमें कोई ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड है नहीं इसमें, और ना ही आपको कुछ ज्यादा कंफ्यूज होने की जरूरत है। ठीक है, इतना पोर्शन समझ में आया, बाकी मैं पूरे डिटेल में भी करूंगा। इसके बाद आगे चलते हैं। <coughs> देखिए पार्टनर्स का कैपिटल है, पार्टनर्स का कैपिटल दो तरीके का होता है, एक होता है हमारा फ्लक्चुएशन कैपिटल और एक होता है फिक्स। फ्लक्चुएशन कैपिटल का मतलब क्या होता है कि मान लेते हैं ए का कैपिटल जो है वो 2010 में 50,000 था और इसी ए का कैपिटल 2011 में बढ़ के हो गया हमारा 55,000 रुपए, और इसी ए का कैपिटल क्या हो गया 2012 में जाके बढ़ के हो गया 65,000, और इसी ए का कैपिटल 2013 में घट के हो गया 45,000। तो बढ़ना घटना का बहुत रीजन है। अगर बढ़ने की बात करूं तो प्रॉफिट कमाते हैं तो कहां जुड़ जाता है जाके कैपिटल में, याद है ना, प्रॉफिट आया कैपिटल में और लॉस होता था तो कैपिटल में माइनस। तो देखो हर एक साल कैपिटल बदल रहा है, तो चेंज हो रहा है हर साल कैपिटल में, इसलिए इस कैपिटल को हम बोलते हैं फ्लक्चुएशन कैपिटल। तो सर फिक्स कैपिटल क्या होता है? फिक्स कैपिटल इस साल भी होना चाहिए था 50 और इस साल भी होना चाहिए 50 और इस साल भी होना चाहिए 50 और इस साल भी होना चाहिए 50।
तो ये वाला जो हमने एग्जांपल लिया है ये फिक्स कैपिटल का है। तो ऐसे कुछ शर्तें हैं, ऐसे कुछ कंडीशन है कि जब हमारा कैपिटल चेंज होगा ही नहीं। कंडीशन ये है कि प्रॉफिट जब कभी कमाओ कैपिटल में मत जोड़ो, लॉस जब भी हो कैपिटल में मत माइनस करो। मतलब बहुत सारे ऐसे इंफॉर्मेशन, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है कैपिटल में मत जोड़ो, तो हमारा कैपिटल क्या होगा, फिक्स। तो इसलिए जब हमारा फ्लक्चुएशन होगा, बदलाव होगा, तो हमें सिर्फ एक अकाउंट बनाना होता है, और लेकिन जब फिक्स होगा तो दो अकाउंट बनाएंगे। अगर फ्लक्चुएशन रहा, क्वेश्चन बोलेगा आपसे फ्लक्चुएशन रहा तो हम प्रिपेयर करेंगे ओनली कैपिटल अकाउंट। क्या प्रिपेयर करने वाले हैं, कैपिटल अकाउंट। और हमारा सारा का सारा चर्चा आज इसी पे होगा, फ्लक्चुएशन वाले पे। फिक्स वाले पे हमारा बाद में चर्चा होगा, लेकिन जब फिक्स होगा तो क्या क्या अकाउंट क्रिएट होगा ये मैं बता देता हूं आपको, और इस फिक्स वाले पे चर्चा करेंगे, क्योंकि हमें अगर फ्लक्चुएशन अच्छे से समझ में आ जाए तो कंपैरिजन में इजी रहेगा हमारे, है ना। अगर मैं आज ही आपको फिक्स और फ्लक्चुएशन दोनों बता दूं तो मे बी हो सकता है कि जितने भी बच्चे देख रहे हैं मुझे, उसमें से किसी बच्चे को कुछ डाउट रह जाए, और मैं नहीं चाहता कि आपके मन में कोई डाउट हो, तो इसके लिए मैं बाद में इसके ऊपर स्टार बना देते हैं ना कि बाद में करेंगे इसे। और इस जो हमारा ये कैपिटल है, ये जो फिक्स कैपिटल है, इसके अंदर दो अकाउंट बनता है, एक बनता है हमारा कैपिटल अकाउंट, बस इतना जान लेते हैं हम, और एक बनता है करंट अकाउंट। कुछ फंडामेंटल में भी मैंने क्वेश्चन छुड़वाए थे कि भाई अभी मत करो, कोई फायदा नहीं है, जब बाद में करना ही है तो एक ही चीज को दो तीन बार करके क्यों अपना टाइम हम थोड़ा वेस्ट करें। तो अब जो है ना करेंगे तो फंडामेंटल के भी क्वेश्चन होना स्टार्ट हो जाएगा, बहुत सारी चीजें। <coughs> आपको लगता होगा सर छुड़वा देते हैं, रीजन है क्योंकि देखो बच्चे आपने तो बुक पूरी पढ़ी नहीं है अभी, अभी तो आप स्टार्टिंग लर्निंग फेज पे हो, सीख रहे हो जो जो चीजें मैं सिखा रहा हूँ। मैंने पूरे बुक को एकदम से अच्छे से पूरे बुक को मैंने समझा हुआ है, मैंने पूरे बुक को अच्छे से देखा हुआ है, तो मैं एक टॉपिक को दूसरे टॉपिक से लिंक करता हूं। अगर एक टॉपिक हमें बाद में पढ़ना है डिटेल में, तो मैं आज वाले टॉपिक को छोड़ूंगा, बोलूंगा इसे बाद में करेंगे, और जब मैं डिटेल में पढ़ूंगा ना तब बोलूंगा जाओ पीछे वाले क्वेश्चन को भी ट्राई कर लो एक बार, तो काम इजी हो जाता है। इसलिए थोड़ा सा मेरा पढ़ाने का तरीका ये है। लेकिन काफी बच्चे सोच सकते हैं कि सर ये टॉपिक नहीं हुआ, ये टॉपिक नहीं हुआ, तो घबराने वाली जरूरत नहीं है, मैं एक एक टॉपिक कराऊंगा, और जब मैं बोलूं कि ये चैप्टर पूरा खत्म हो गया आपका सिलेबस, तो आप एक भी क्वेश्चन बता देना बुक का रह गया हो। मुझे पता है कि मैंने क्या चीजें नहीं करवाया, क्योंकि उसका रीजन है आगे लिंक करना है, ठीक है। <coughs> तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल में याद होगा ये बताया था मैंने, आज हम डिटेल में डिस्कशन करेंगे। तो पार्टनर्स कैपिटल लाइबिलिटी होता है, क्रेडिट से बढ़ेगा डेबिट से घटेगा। इसमें दो टाइप के हैं आपका, फ्लक्चुएशन कैपिटल और एक फिक्स कैपिटल। फ्लक्चुएशन कैपिटल के अंदर सिर्फ एक ही अकाउंट प्रिपेयर किया जाता है, फिक्स कैपिटल में दो, कैपिटल और करंट अकाउंट, ठीक है। तो चर्चा का विषय आज क्या है? आज चर्चा का विषय है फ्लक्चुएशन कैपिटल।
हम फिक्स कैपिटल पे अभी नहीं जाएँगे, फ्लक्चुएशन कैपिटल की बात करेंगे। आपने नोट कर लेना है ये, ठीक है। तो <coughs> कैपिटल, चलिए मैं आपके लिए एक अकाउंट बना लेता हूं और मुझे आप जवाब देते रहना है, मैं सवाल पूछता रहूंगा, आप मुझे जवाब देते रहोगे और जवाब और सवाल में ही हमारा ये कॉन्सेप्ट खत्म हो जाएगा। भाई इंटरेस्ट ऑन कैपिटल क्या होता है? और कैपिटल तो बिजनेस को हम देते हैं, है ना, लगाते हैं, हमारे द्वारा लगाया जाता है बिजनेस में। तो जब बिजनेस में हमारे द्वारा लगाया जाता है तो उस पे ब्याज हमें मिलेगा। हमें बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं सोचना, पार्टनर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचना है। हमें मिलेगा, जब हमें मिलेगा भाई वो तो हमारे लिए फायदा है। लेकिन जब ड्राइंग करते हैं तो ड्राइंग करने की वजह से हमें क्या होता है, हमारा कैपिटल कम हो जाता है। इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग से भी क्या होगा, हमारा कैपिटल क्या होगा, कम होगा। बिजनेस अगर हमें सैलरी देता है तो हमारे कैपिटल पे इंपैक्ट आएगा, हमारा कैपिटल क्या होगा, बढ़ जाएगा, है कि नहीं। अगर बिजनेस हमें बोलता है कि हम आपको गुडविल का पैसा देंगे तो हमारा कैपिटल क्या होगा, बढ़ जाएगा। <coughs> अच्छा एक बात बताओ, अगर हमने एडिशनल कैपिटल लगाया, अगर एडिशनल कैपिटल लगाया तो मुझे जवाब देना कि उस केस में क्या फर्क पड़ेगा मेरे कैपिटल पे। आप जवाब देते जाओ, मैं फॉर्मेट बना रहा हूं ना। अगर मैंने एडिशनल कैपिटल लगाया तो बताओ क्या फर्क पड़ेगा। सर एडिशनल कैपिटल लगाओगे, अगर मैं कैपिटल लगाऊंगा तो मेरा कैपिटल तो बढ़ेगा। बिल्कुल सही जवाब, बढ़ेगा आपका कैपिटल। इस साइड में आपका डेबिट है और इस साइड में आपका क्रेडिट है, ठीक है। <coughs> और मैंने एक एक जगह छोड़ा हुआ है, मैं इसको ना रेड मार्कर से कर देता हूं। ये न्यू पार्टनर होगा हमेशा, सी जो है वो न्यू पार्टनर होगा, थर्ड पार्टनर का कैपिटल है। अब सबसे पहले मुझे बताइए, <coughs> इस साइड से ये प्लस होगा और इस साइड से माइनस होगा, क्या आप लॉजिकली एग्री करते हैं या नहीं करते हैं? मेरे बोलने से नहीं, लॉजिकली जो इलेवेंथ क्लास में सीखा था उसके अकॉर्डिंग एग्री करते हैं कि भाई कैपिटल लाइबिलिटी वाला आइटम है और क्रेडिट से बढ़ेगा और डेबिट से कम होगा। एग्री करते हैं? हाँ सर एग्री करते हैं। अच्छा बच्चे, तो हमारे पास ए बी सी और ए बी सी तीन पार्टनर हैं। अब मैं बोलूं पार्टनर का स्टार्टिंग का बैलेंस बताओ कहां आएगा, शुरू का बैलेंस। तो और कैपिटल आप अगर ध्यान से देखो ना तो कई बार आपको balance sheet में कैपिटल, कई बार हो सकता है कि balance sheet में कैपिटल, कई बार क्या अक्सर ही देखोगे balance sheet में कैपिटल कहां है, लाइबिलिटी में। लेकिन कई बार balance sheet में कैपिटल आ जाता है एसेट्स में भी। है सर, आज से पहले तो देखा नहीं है एसेट्स में। हाँ बच्चे, ये एसेट्स में आता है और ये पार्टनर मान लेते हैं बी का एसेट्स में, तो इसको हम बोलते हैं नेगेटिव कैपिटल, नेगेटिव कैपिटल। और ये हमारा होता है लाइबिलिटी में पॉजिटिव कैपिटल।
ठीक है। <coughs> तो आप बताओ जो लाइबिलिटी में कैपिटल होगा वो होता है हमेशा ओपनिंग बैलेंस। तो ओपनिंग बैलेंस को किससे लिखेंगे? Balance by balance, balance BD से। किससे लिखेंगे? बाय बैलेंस बीडी से। ओपनिंग कैपिटल को किससे लिखा जाएगा? बाय बैलेंस बीडी, ठीक है ना, ठीक। अब बताओ क्या न्यू पार्टनर का ओपनिंग कैपिटल होगा क्या? नहीं होगा। क्यों नहीं होगा भाई न्यू पार्टनर का ओपनिंग कैपिटल बताओ। अब मैं आपके सामने सिचुएशन बनाता हूं। मान लेते हैं ए और बी दो पार्टनर है और सी न्यू आया है अभी, और सी न्यू पार्टनर आया है तो ये कैपिटल लेके आया है, तो इसका शुरू का कैपिटल थोड़ी है, ये फ्रेश कैपिटल है, ताजी कैपिटल है, ये एकदम ताजी कैपिटल। तो ये बीडी का मतलब कौन सी? बासी कैपिटल, ओल्ड कैपिटल। तो इसका है नए वाले पार्टनर का नहीं होगा, है ना। अब नए वाला पार्टनर जो पैसा लेके आया है, न्यू पार्टनर, जो न्यू पार्टनर लेकर के आया है उसको हम एंट्री करेंगे कैश में, कैश में या बैंक में। क्यों करेंगे भाई? क्योंकि लाया है, जर्नल एंट्री भी करके दिखाऊंगा, यहां आ जाएगा। आपने जर्नल एंट्री कैपिटल लाते टाइम पे करा था ना, आपने सीखा था ट्रीटमेंट ऑफ गुडविल में कैसे, cash account debit to capital, यही करा था, और टू प्रीमियम भी था। तो cash account debit to capital था, तो कैश में जाके टू कैपिटल और कैपिटल में जाके बाय कैश, कैपिटल में जाके बाय कैश। तो देखो मैंने बाय कैश लिखा। लॉजिकली भी देख रहे हैं और वैसे भी आप देखो जब कोई पार्टनर अपने पास घर से पैसे लाएगा तो उसका कैपिटल बढ़ेगा। अपने घर से ये कैश लाया होगा तो कैपिटल बढ़ गया, बैंक लाया होगा तो बढ़ गया। सर अगर फर्नीचर लिया है तो बिल्कुल फिर मैं यहां फर्नीचर लिखूंगा, कैपिटल बढ़ जाएगा। ठीक है, अब <coughs> मान लेते हैं हमने डिसाइड किया कि इन दोनों को सैलरी दिया जाए। वैसे सैलरी देने का मुद्दा तो पहले का था, लेकिन हम अभी भी सोच लेते हैं इन दोनों को ए और बी को सैलरी देंगे हम, तो बाय सैलरी, अगर सैलरी मिलना है तो सैलरी मिल जाएगा, इसको नहीं मिलेगा। मैंने बोला ही जब इन दोनों को देना है तो इसी को देना, क्योंकि जो क्वेश्चन बोलेगा उससे ही तो करेंगे, हम क्वेश्चन से बड़े थोड़ी हैं। इसके बाद मैंने बोला इन दोनों को रिजर्व दिया जाएगा। रिजर्व, सर रिजर्व क्या होता है बच्चे? रिजर्व ना लाइबिलिटी साइड में होता है, जनरल रिजर्व, जनरल रिजर्व। तो जब कभी नया पार्टनर एडमिट होता है तो पुराना पार्टनर बोलता है भाई अपने पुराने प्रॉफिट प्रॉफिट सब खलास करो, खत्म करो, और नए प्रॉफिट से हम अपनी जिंदगी शुरू करेंगे। तो ये जो रिजर्व होता है ये प्रॉफिट का ही पार्ट होता है। तो जो नए पार्टनर होता है बोलता है इस रिजर्व को हटाओ जितने भी है फालतू सालतू, तो बोलते हैं अच्छा ये रिजर्व हटा दूं तो ये तो प्रॉफिट किसका होगा? ए और बी बोलता है मेरा ही प्रॉफिट होगा, क्योंकि इन दोनों ने ही कमा के balance sheet में छोड़ा होगा। नया पार्टनर बोलता है इन सबको हटाओ, तो by general reserve, general reserve G R लिख रहा हूं, ठीक है, इसमें बढ़ जाएगा।
<coughs> सर ये बट तो जाएगा, लेकिन कैसे बांटेंगे? ओल्ड रेशियो में। अब आपको ओल्ड और न्यू रेशियो अच्छे से पता है किसे बोलते हैं, ठीक है। इसके बाद चलिए और क्या होगा, और <coughs> ये पार्टनर अपने साथ क्या-क्या लेके आता था, एक तो कैपिटल लेके आता था और एक प्रीमियम लाता था। एंट्री क्या करते थे, प्रीमियम टू ए और टू बी, किस रेशियो में याद होगा, सेक्रीफाइसिंग रेशियो में। जिस बच्चे ने क्वेश्चन किया 100% याद होगा। Premium to A to B, तो हम प्रीमियम बाय साइड में बांटेंगे, तो ए और बी किसको मिलेगा, पुराने पार्टनर को, तो बाय प्रीमियम <coughs> और बाय प्रीमियम। नए पार्टनर के आने की वजह से सिर्फ एक तो ये बदलाव है, प्रीमियम बटेगा, और एक ये, बाकी नए पार्टनर के आने की वजह से पुराने पार्टनर में कोई छेड़खानी नहीं की जाएगी, तो प्रीमियम बांट दिया। फिर से समझिए, मैं दोबारा करता हूं। पुराने पार्टनर का कैपिटल बैलेंस बीडी आ गया, ये कहां मिलेगा हमें, balance sheet के लाइबिलिटी में, लेकिन अगर बाय केस एसेट्स में मिलता है तो वो बन जाएगा टू बैलेंस, टू बैलेंस बीडी, अगर एसेट्स में मिले तो, ठीक है ना, मैंने लिख दिया। उसके बाद नया पार्टनर जो कैश अपने साथ कैपिटल लाएगा यहां लिखा जाएगा, किसी पार्टनर को सैलरी है यहां लिखा जाएगा, किसी पार्टनर्स को इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है यहीं लिखा जाएगा, किसी पार्टनर्स को जनरल रिजर्व बटेगा यहीं पे आ जाएगा, और किसी पार्टनर को प्रीमियम देना है यानी गुडविल का पैसा यहीं पे आ जाएगा। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल भी लिख दूं, चलो लिख देता हूं, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मान लेते हैं दोनों को मिल गया। अगर ड्राइंग करेगा तो किस साइड आएगा, टू साइड, ड्राइंग करेगा तो टू साइड आएगा, और इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग भी टू साइड आएगा। आप वहां अगर याद करो पी एंड एल अप्रोप्रिएशन, तो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग सिर्फ आता था, ड्राइंग नहीं आता था, लेकिन यहाँ दोनों आएगा। अब देखो ये बेचारा अकेला खाली पड़ा है, इसकी लाइन भी खाली, क्योंकि ये तो अभी आया ही ना, ये तो चुपचाप देखेगा, अपना पैसा दिया और चुपचाप बैठ गया ये, उसके बाद देख रहा है कौन कौन क्या कर रहा है, बस। <coughs> मेरे साथ साथ बोलना, अब मेरे साथ साथ बोलना कि पार्टनर्स कैपिटल कैसे बनेगा, मैं बोलता जाऊंगा, आप मेरे पीछे पीछे रिपीट करना, ठीक है। पार्टनर्स कैपिटल लाइबिलिटी होता है, बोलिए partners capital liability, liability credit side से बढ़ेगा और डेबिट साइड से घटेगा। बोलिए आप, लाइबिलिटी क्रेडिट साइड से बढ़ेगा और डेबिट साइड से घटेगा। बढ़ने के क्या-क्या रीजन है? बढ़ने के रीजन है, अगर एक्स्ट्रा कैपिटल लाओगे, सैलरी होगा, जनरल रिजर्व होगा, प्रीमियम का पैसा बटेगा, या फिर इंटरेस्ट ऑन कैपिटल होगा, इससे हमारा बढ़ेगा। अगर बढ़ता है तो हमें बाय साइड में दिखाना चाहिए। लेकिन घटने के क्या क्या रीजन है? ड्राइंग होगा, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग होगा। तो ये दोनों रीजन हमारे किस चीज के हैं? घटने के। <coughs> चलिए समझ आ रहा है। बाकी हम प्रैक्टिकल करेंगे तो दूध का दूध और क्या हो जाएगा बताओ, पानी का पानी, अगर हम प्रैक्टिकल करेंगे तो। अभी तो फिलहाल ये सिनेरियो है और ये बड़े अच्छे से समझ में आ रहा है हमें। ये हो गया बी सी हो गया, ठीक है। अब क्या करना है हमें, इसके बाद हमें टोटल करना है। तीनों में से किसी का भी टोटल करेंगे, ये टोटल किया। और हमेशा याद रखना ये साइड ज्यादा होगा 90% केसेस में, 10% में ये हो सकता है। तो हमने क्या किया, ये जो टोटल था वही उठा के इधर रख दिया, ये टोटल यही उठा के इधर रख दिया, ये यही रख दिया। एक एग्जाम्पल भी ले लेते हैं। चलो आप बोलोगे सर करके दिखाओ। मान लो एक रुपए, दो रुपए, एक रुपए, एक रुपए, दो रुपए, तीन रुपए, दो रुपए, चार रुपए, पांच रुपए, एक रुपए, छह रुपए, ठीक है। अब टोटल करते हैं। <coughs> एक दो तीन, एक चार, एक पांच, दो सात, तीन दो पांच, चार नौ और पांच चौदह और एक पंद्रह और छह। अब मैंने इधर सात भी लिख दिया, इधर पंद्रह लिख दिया, इधर छह लिख दिया। अब सर ये, ये तो होगा ही नहीं ना, क्योंकि या तो इधर बैलेंस बीडी होगा, इधर इधर है ही नहीं। ड्राइंग एक रुपए, एक रुपए, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग एक रुपए, एक रुपए मान लेते हैं ना। तो अब यहाँ कुछ बच रहा है, तो जो बच रहा है उसको बोलेंगे to balance, to balance CD. पूरा लिखना है आपने, बैलेंसिंग फिगर है। तो छह में से दो गए पांच, पहले क्रॉस है ना, पांच, पंद्रह में से दो गए तेरह, और ये तो छह का छह ही रह जाएगा, ऊपर तो कुछ है ही नहीं, छह। तो ये लो जी बन गया हमारा partners capital account. Partners capital में दो चीजें ध्यान देना है, नए पार्टनर की वजह से क्या क्या चेंजेस हुआ बताओ। देखो मैंने अंडरलाइन कर रखा है, ये एंट्री होगा नए पार्टनर की वजह से, बाकी सारा जो भी है वो पुराने पार्टनर की वजह से ही है। अब मैं थोड़ा सा डिफाइन करना चाहूंगा आपको जनरल रिजर्व को। जनरल रिजर्व में क्या क्या आएगा, जनरल रिजर्व में क्या क्या बटेगा, ठीक है। जनरल रिजर्व में क्या क्या आएगा, या सिर्फ रिजर्व में क्या क्या आता है, रिजर्व में हमें क्या क्या बांटना होगा, ये लिखना है आपने। <coughs> जनरल रिजर्व, फ्री रिजर्व, और सिर्फ रिजर्व बोला हो तब भी, और आपका workman compensation fund, workman compensation fund. हालांकि इन सब पे कुछ है कंडीशन जिसके लिए मैं अलग से क्लास दूंगा आपको। वर्कमैन कंपनसेशन फंड के बाद investment fluctuation fund, investment fund, और क्या होता है इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड के बाद, और इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड हो गया, बस इनफ है, इतना इतना ज्यादा ही है। तो देखो ये दोनों पे तो अलग से क्लास भी ली जाएगी, सारा का सारा बटता नहीं है। बटने का मतलब क्या होता है, पार्टनर्स कैपिटल में बट जाता है। और ये आपका जो जनरल रिजर्व फ्री रिजर्व ये है, ये भी बटेगा, लेकिन ये तो नॉर्मली बट जाएगा ओल्ड रेशियो में, इसमें ओल्ड रेशियो में ही बटेगा, लेकिन देखना पड़ेगा कि कितना पार्ट बांटना है। तो जैसे क्वेश्चन करेंगे, एक पॉइंट रह गया यहां लिखना, जैसे कि रिवैल्यूएशन बनाया था तो रिवैल्यूएशन से अगर प्रॉफिट आएगा तो बाय रिवैल्यूएशन वहां से उठ के आ जाएगा ये, ठीक है ना, ये बात याद रखना है आपने, दो ही में जाएगा। एक बात और लिख देता हूं, बार बार पूछते हो आप सभी, इसलिए मैं लिख देता हूं। न्यू गुडविल यानी न्यू प्रीमियम डिस्ट्रीब्यूट होगा किस रेशियो में होता है जब प्रीमियम लाता है, सेक्रीफाइसिंग रेशियो में, ठीक है। रेस्ट ऑल, रेस्ट ऑल का मतलब और कुछ भी बांटने की अगर नौबत आती है, और कुछ भी बांटने की अगर कुछ आती है, रिमेनिंग या rest all distributable item in old ratio. तो आपको सिंपल है कि सिर्फ गुडविल बांटना है सेक्रीफाइसिंग रेशियो में, बाकी सब किस रेशियो में बटेगा हमारा, ओल्ड रेशियो में बटेगा, ठीक है ना। <coughs> तो पार्टनर्स कैपिटल है, पार्टनर्स कैपिटल में ए बी और सी, ए बी और सी तीनों पार्टनर, नए पार्टनर का भी कॉलम बनाए, तो इस पे हम प्रैक्टिकल क्वेश्चन भी देखेंगे जिसमें कि पार्टनर्स कैपिटल भी बनाया जाएगा और balance sheet भी बनाया जाएगा इनफैक्ट, ठीक है। तो आप इसको एक बार अच्छे से नोट करिए, फिर हम और भी आगे के कॉन्सेप्ट पे चलेंगे, अभी दो तीन दिन तो कॉन्सेप्ट ही चलेगा, तो एक बार फटाफट से नोट करिए आप इसको। <coughs> नोट करिए।